भारत एक संस्कृती प्रधान देश है और हम 21 सदी की और कदम रख चुके हैं लेकिन 21 सदी की और बढ़ने का मतलब क्या हमें अपनी संस्कृती को भूलना होगा आज वर्तमान चकाचोन में हम अपने पारंपरी खान पान, कला, संस्कृती, वेश भूशा, त्योहार, पर्व, बड़े बुजर्गों का सम्मान ही भूल जाएं क्या ये सही है? बाहरी विदेशी परंपरा की और आज की युवा पीड़ी खिचती चली जा रही है ऐसे ही विदेशी परंपरा का विरोध करने के लिए डोंगर गड़ युवा हिंदू मंच आगे आया है यहां बता दे कि एक नव निर्मित रेस्टरंट में 14 फरवरी वेलेंटाइन्स डे को ध्यान में रखते हुए युवक युवद्यों को आकर शित करने के लिए पेंपलेट वित्रत किये जा रहे थे जब इस बात की जानकारी हिंदू युवा मंच संगठन को हुई तो वे इसका विरोध प्रदर्शन करते हुए फूड फैक्टरी का घेराव कर होटल मालिक को समझाने के लिए पहुँच गए यहां आपको ये भी बता दे कि वेलेंटाइन्स टे एक अवकाश दिवस है जिससे 14 फरवरी को अनेको लोगो द्वारा दुनिया भर में मनाया जाता है अंग्रेजी बोलने वाले देशों में ये एक पारंपरिक दिवस है जिसमें प्रेमी एक दूसरे के प्रती अपने प्रेम का इजहार वेलेंटाइन कार्ड भेज कर फूल दे कर या मिठाई आदी दे कर करते हैं ये दिन प्रेम पत्रों के वेलेंटाइन के रूप में पारसपरिक आदान प्रदान के साथ गहरे से जुड़ा हुआ है और 14 फर्वरी को जो वेलेंटाइन डेन क्यान प्रमोट करें आ कार गर्मूशन चलता है तो उसको हम भी रोध करेंगे और उसको विर्वत करेंगा उसका होने नहीं देंगे एसे ही लिटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाली KD Banquets Enterprise